गुड मॉर्निंग class seven. आज आप लोग का चैप्टर सिक्स है, चतुरः काका। इसमें एक चालाक कौवे के बारे में बताया गया है। ये कहानी तो आप लोग बहुत पहले से ही सुन चुके हैं। एकस्मिन् ग्रामे एक काकः प्रतिवसति स्म। एक गांव में एक कौवा रहता था। स्थाने स्थान पे एक कौवा रहता था। सः अतीव चतुर आसीत्। वह बहुत ही चतुर था। एकदा सः पिपासया व्याकुलो अभवत्। एक बार वह प्यास से व्याकुल हो गया। परम कुत्रापि जलम तेन न प्राप्तम। उससे कहीं भी पानी प्राप्त नहीं हुआ। स इतस्ततः अभ्रमत। वह इधर उधर घूमा। अन्ते काकः ग्रामं प्रति अगच्छत्। अंत में कौवा गांव की ओर चला। ग्रामात् बहिः एकस्य वाटिकायां। गांव के बाहर एक बगीचे में स एकम घटम अपश्यत्। वह एक घड़े को देखा। घटम दृष्ट्वा स प्रसन्नो अभवत्। घड़े को देखकर वह बहुत प्रसन्न हुआ। काकः घटस्य उपरि उपाविशत्। कौवा घड़े के ऊपर बैठ गया। सह जलम पातुम अयतत। वह पानी पीने का प्रयास करने लगा। घटे स्वल्पम जलम आसीत्। घड़े में थोड़ा सा पानी था। तस्य चंचु जलम न अस्पृशत्। उसकी चोंच पानी को नहीं प्राप्त कर पा रहा था। एतद् दृष्ट्वा यह देखकर सः दुखितो अभवत्। यह देखकर वह दुखित हुआ। सः उत्साहशील आसीत्। वह उत्साहशील था, हिम्मत हारने वाला नहीं था। अतः स एकम उपायम अचिन्तयत्। इसलिए वह एक उपाय सोचा। तस्मिन् उपवने घटस्य पार्श्वे। उस उपवन में घड़े के पास पाषाण खंडानी आसन, पत्थर के टुकड़े थे। स एकम पाषाण खंडम, एक पत्थर के टुकड़े को चंचवा आनयत, चोंच में लाया। काका पाषाण खंडम घटे अक्षिपत। वह पत्थर के टुकड़े को घड़े में डाला। जलम किंचित ऊपरी आगच्छत। पानी थोड़ा ऊपर आ गया। अनेन स हर्षितो अभवत्। इस प्रकार वह खुश हुआ। काका अनेकान पाषाण खंडान, कौवे अनेक पत्थर के टुकड़े को घटे अक्षिपत घड़े में डाला। एवं जलम ऊपरी आगच्छत। इस प्रकार पानी ऊपर आ गया। काका यथेच्छम जलम अपिबत। कौवा इच्छा भर पानी पिया। काकस्य पिपासा शांता अभवत्। कौवे की प्यास शांत हो गई। सत्यमेवोक्तम, सत्य ही कहा गया है। यत्र उत्साह हो, जहाँ उत्साह है, वर्तते, जहाँ उत्साह है, तत्र सफलता अस्ति, वहीं सफलता है। इस प्रकार से आपका ये चैप्टर सिक्स समाप्त हुआ। शब्दार्थ मैं पहले भेज चुका हूँ। आज मैं अभ्यास का प्रश्न उत्तर भेजूंगा, जो अगले क्लास में आप लोग होमवर्क में दिखाइएगा। ओके, धन्यवाद।